Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार, आप सबका स्वागत है। इंडियन टीम के कैप्टन विराट कोहली और एक्ट्रेस अनुष्का की शादी ग्यारह दिसंबर को हो चुकी है। Pandit Pawan कौशल बताया कि विराट और अनुष्का ने संस्कृत भाषा के मंत्रों का हिंदी ट्रांसलेशन काफी शांति के साथ सुना और इस दौरान दोनों काफी एक्साइटेड थे। फेरों के बाद जब सात वचनों की बारी आई तो विराट का अलग ही अंदाज था। जैसे ही वचन पर हाँ बोलना होता तो Virat Mike लेकर ऊंची आवाज में हाँ बोला। पंडित कौशल ने बताया कि चालीस से पैंतालीस फैमिली मेंबर के अलावा क्लोज फ्रेंड ही शादी में शामिल हुए। Virat anushka की इस खास शादी में कितनी दक्षिणा मिली, इस पर Pandit Pawan कौशल ने कहा कि इस सेलिब्रिटी शादी में जितना मान सम्मान मिला वे कई लाख यूरो भी से ज्यादा है। Pandit Pawan कौशल बेसिकली पंजाब के कपूरथला के रहने वाले हैं और अब इटली में सेटल हो चुके हैं। इटली में रह रहे Pandit Pawan को संस्कृत, हिंदी और इटालियन भाषा का नॉलेज होने के कारण एजेंसी वाले उनको बुलाते हैं। वे पहले इटली के किसी मंदिर में पुजारी थे और अब छह माह से उन्होंने बोर्गो सान जियाकोमो में श्री शनि मंदिर बना लिया है, जिसमें वे सेवा करते हैं।